फिर पचास प्रश्णों की जीएस सामानत रिजिनी की महत्तुपुर्ण सीरिज के साथ मैं दुर्गेश इल निवी दुर्गेश पनिसिल एजर गेस्ट के रूप में आपके बीच हाजिर हूँ जी हाँ आज की सीरिज आपके लिए काफी स्पेशल महत्तुपुर्ण होने जा रहे हैं यहाँ से ऐसे प्रश्ण आज हम लोग पढ़ेंगे जो आपके परिच्छन भूब भूब पूचे जाएंगे यह प्रश्ण की वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है क्योंकि के लिए आपको मेहनत कने पड़ेगी यहाँ पर प्रश्ण का उत्तर ही नहीं बलकि उसकी संपूर्ण विकल्ब की व्याक्ष्या भी पढ़ेंगे यह व्याक्ष्या आपके परिच्छा में आपको से आपके नजदीक पहुचा सकती है तो बिना देरी कि अब हम अपनी क्ला कहां करती है जल्दे देरी कियाएगा और दिया पर प्रश्ण का जबाब दीजेगा जब्स बीडी को करिए हैं जाव इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं शबी सटे देखिए अगर ध्वनी सबसे त्यजर संचलम करती है कि इसमें एकदम सचेवाब लोगों ने दिया है और यह आपका राइट एंस वर रहा है दूसरी बात यहां पर आपको और जाननी चाहिए और समझनी चाहिए कि वायू में अगर देखा जाए निर्वात की जो चाल है वो कितना है 332 मीटर 332 मीटर प्रतिस सेकंड है क्या है 332 मीटर प्रतिस सेकंड की दर से है जबकि एलमोनियम में 420 है ज्युक्री देखा जाए यहीं अगर की क्या होगी अगला प्रत के स्राव अने की एक गैस्मिस्यांग है यह सीरीज, आप सभी के लिए मात्रै पोगाच, चाहे आप किसी भी सीरीज से हों, चाहे आप साइंस वर्क से हों, कलावर्क से हों, बिज्यान भासा, सभी के लिए याप के लिए अनिवार हैं, तो रसौइ गर, गैस किसका 높ता पहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं उमीद करता हूँ कि बीना देरी कि आप इस पशने का जबाब जरूर देंगे क्योंकि रेष्ट के गोडे रेष्ट मच्छे लगते हैं खेट में नहीं ठीक है तो जल्दे दी फटाबर कमेंट करिएगा तो कि आप जैसे लोग शफलका के तालीज पर पहुंचना है रसोई गैस एक मिस्रण है इसका ब्यूटेन और प्रोपेन का एकदम राइट एंस और आप लोगों ने बताया है क्योंकि द्रवित पेट्रोलिय गैस जिसे हम LPG कहते है LPG का फुल फॉर्म क्या होगा कमेंट करके जरू बनाएगा ये हाइड्रोकार्बन गैसों का मिस्रण होता है इसमें प्रोपेन और ब्यूटेन होता है जबकि प्राकितिक गैस में मिथिन और इथिन होता है प्लिकिना से एक प्रशन आपको जानना है एक प्रशन आजे समझना होगा इन गैसों के जो मिस्रण है इन सभी मिस्रण को शही से जी हाँ इन सभी जो मिस्रण है आपका इस मिस्रण के लिए इसके महत के लिए इसमें और क्या मिलाया जाता है उसका जवाब आपको comment box में comment section में जरूर देना है ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्ण की तरफ प्रश्ण नमबर 3 की तरफ यहां पर current से जुड़ा हुआ प्रश्ण है क्योंकि आपके पाट करम में समसमाई की और current awareness भी है तो चलिए बिना देरी के हम इस प्रस का जवाब देना चाहिए इंडियन प्रीमियम लीग जिशे हम IPL कहते हैं क्या कहते हैं जिशे हम आम बोलचल की भाष्ण में IPL कहते हैं तो उस IPL में आपको यहां जवाब देना है यह बताना है कि इसका कौन सा Sanskrit था अद्धोजाल बीश में हुआ जिशे हम इस बारे में हम बात करते हैं यह हैं इंडियन प्रेमियम लीग 2019 का बारहमा संस्क्रण था कौन सा बारहमा संस्क्रण था इस प्रशन का सही जवाब होगा इसमें आठ टीम मुन हिस्सा लिया और साठ मैच खेले गए कितने मैच खेले गए 60 मैच खेले गए और 8 टीमों ने हिस्सा लिया था टीम के संक्या 8 और मैच के संक्या 60 थी यहाँ पर यह प्रशन आपका पूरी तरते संख सही है जिते लोगों इस प्रशन का उत्तर बताया है उनके जवाब भी पूरी तरते से सही है अगला है जलते हुए बल्ब के तंतु का तापमान समान तक क्या होता है तो जो भी साथ है की साथ हम लगे हाथ हम लोग यह भी पढ़ ले इस प्रशन का उत्तर क्या होगा ऐसे प्रशनों का शही उत्तर क्या होगा तो जल्दे दी कॉमेंट करिएगा मेरे पैरे सिचक सातिओ इस देश के निर्माता हो जल्दे दी कॉमेंट करिएगा शभी साति देखी इस प्रशन नमबर 4 का क्या होगा जलते वे बिद्दुद बल्ब के तंदुपः जो ताप्मान होता है न वो 2000 डिगरी सलसियस से लेकर 2500 डिगरी सलसियस होता है क्या होता है 2000 डिगरी सलसियस से लेकर 2500 डिगरी सलसियस होता है मतलब दिये गए जो प्रशन है इसका जो शही बीकल्ब होगा वह आपका क्या है वह आपका शीज का राइट एंश्वर होगा विद्दुद बल्ब का विसकार किस्नी किया था 1878 में थामस अलवा एडसन ने किया था इसलिए इस प्रशन का जो सब्चे सही बीकल्ब होगा वह आपको यहां से पता चल गया है ठीक अब हम और आगे बढ़ते हैं और आगे प्रशन को पढ़ते हैं क्योंकि रेश के घोड़े रेश मच्छे लगते हैं खेतमनी अगला है नेमिकित में से कौन सा राज शहतूत रे होते हैं आप इस प्रशन का जबाब क्या देते हैं जल्दी सी वीडियो को शेर कर दीजेगा अपने सभी साथी मित्रों को कभी-कभी आपके बीच लाइबाने में कुछ समय की देरी किसी टेकनिकल समस्या के वजशे हो जाती है कि मेरे पास 24 घंटे होती है इसलिए आप लो समस्ते हुए में आगे बढ़ना है ठीक चलिए यहां पर द्याद से दिखिएगा एक चीज आपके सामने हैं जो काफी महत्त्य पूर्ण है आपके लिए कि इसमें कौन सा राज्य की बात कर रहा है जल्दी से बताइएगा आपके साब से कौन सा राज्य होगा बताई आटक में पूरे भारत का अगर देखा जाये तो 45 पर्षन से हातुत रेश्क की दूसरी रास्तान पर फॉल्द bart • और BC दूसरर पर टाइसी परशेंट 25 डिए इसके बाद पस्च्य मंगाल 30 रास्तान पर आता है इक इसत्तने का शॉल्सथर प्लत होगा ठीक इसरीज प्रशने का उत्तर बी राइट एंसर होगा हम आगे बढ़ रहे हैं वेकि पचास नंबर की सिरीज आपके लिए निडाय की भूम का निभाएगा इसलिए भैया अंदर तक क्लास के बने रहेगा इसकी इसरोट क्लिक कर लिजेगा जरूत पढ़ने पर अगला है लुई पास्चर किसकी खोजकीती सभी साथी फटापट कॉमेंट करके बताएगा जी हाँ इस संडे आपके लिए 11 बजे से इस संडे 11 बजे से आपके लिए शंपूर भारत की भोगोल की सिरीच चलेगी यह क्लास 6 घंटे की होगी आप सभी लोग तयार रहेगा शंपूर भारत की भोगोल इस रभी वार साम सुबर 11 बजे से सुबर 11 बजे से लाइब होगी शंपूर भारत का भोगोल आप लोग तयार रहेगा कॉपी कलम और नकसे के साथ ठीक है चलिए हम आगे चलते हैं अगरे प्रश्ण की तरह बताईए लूई पास्चर ने किसकी खोच की सब यह देंगे कि लूई पास्चर ने किसकी खोच की जी यहां इस प्रश्ण का एकदम सही मैं चारों प्रश्ण का विस्तित ब्याक्थाप के सामने करने जा रहा हूँ ज़रा कॉपी कलम को अपने पास तयार रख लीजेगा लिवी पास्चर ने रेबीच के टीके का खोज किया था इसके रेबीच के टीके का रेबीच टीका क्या है जब किसी ब्यक्ति को पागल कुटता काट लेता है तो इसके सबीर में रेडों वाइरस नमक विसाडू फेलता कौन सा अगर वाइरस का नाम रिखना चलिक लिजेगा विसाडू कौन सा फेलता है यह पूछ सकता है यह बिज्ञान का है और फश्ट पेपर में सबी के लिए महत्तपून अगर आप सरकारी से चख बनना चाह रहे है तो यह वीडियो आपके लिए रामबाड होगा वाइरस नमक विसाडू फेलता है जिसकी ब्यक्ति की मृत्त भी हो जाती है पाडल कुक्ता काटने पर पीच रोधी टिकल जाती लुई पास्चर ने की थी कभी की थी 1888 में किया था लेकिर अगर इंसुलीन की बात की जैब कि इंसुलीन की खोज किस ने किया था ज़रा कॉमेंट करके बताइएगा सभी लोग फटापट कमेंट करेंगे जित्ते लोग इस वीडियो को लाइट देख रहे है जी हम साइन्स की, मैट की, हिंदी भासा अंगरेजी भासा, संथ, सभी क्लास होंगी इल लर्नी पर दुर्गेश पर सभी लोग इस पर जुड़े रहेंगे लेकिन यह है, साड़े 9 बजे सभी के लिए महत्तोपोन है सभी को जोड़ना है, सभी को पढ़ना है जल्दी कमेंट करके बताइएगा जल्दी कमेंट करके बताइए, सभी साथी देखिए, ध्यान से देखिएगा यहाँ पर इंसुलीन की बात कीजा है तो इसकी खोज किष्णि केता कोई बताएगा फ्रेडरिक सेंगर ने किया था यह महत्वपूर्ण है क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि हम लोग इसकी पूरी ब्याक्था पढ़ेंगे बेसरे वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा ठीक है चलिए क्या होगा इसका फ्रेडरिक सेंगर इसका सही जवाब होगा अब दूसरी बात क्या है यहाँ पे इन्होंने कब किया था 1958 में इसलिए इन्हें रसायन विग्यान का Nobel मिला था पोलियोटिका पोलियोटिका किसकी जान सॉल्क ने किया था लिखना चाहें लिख लिजिएगा जान सॉल्क ने जान शॉल्क ने किया था और कब किया था 1952 में किया था अगर पेंसलीन की बात की जाए तो पेंसलीन की खोच किसने क्या था जदी से कॉमेंट करके बताइएगा जो लोग बीडियो को लाइक देख रहे हैं सब्हों लोग जड़ा कॉमेट जरू करेंगे यार आप लोग बीडियो को मुझे बार-बार कहने में बुरा भी लगता है आप लोग पहला काम बीडियो को לाइक कर दीजेगा प्यसे नहीं कटेंगे उसके इस वीडियो को अपने शेयर कर दीजेगा जितने लोग जूनिया से अच्छा भरती के त्यारी कर रहा है यह फर्स एक्षन पचाश प्रस्न सब के लिए महत्तपोर है यहाँ पर एकाउडिन टो सिल्वा साब के लिए बनाया गया है अब पेंसिललियन की खोश कैसे ने की थी अलग जेंडर फ्लेमी ने की थी अब हम आगे बढ़ताया है अगले पृषन की तरफ यहाँ से कर किसी के मनों कोई औउट हो कोई प्रस्न हो टापिक से जुड़ा निश्युक्ष पूस्कते है और हम आपको निस संकोच इस प्रस्ण का जबाब भी देंगे आगे पड़ रहें अगले प्रस्ण के तरफ 6 प्रस्ण हो चुके हैं सेयर कर दिजे वरना जो आएगा और लेट हो जाएगा तो कई प्रस्ण उसके छूट जाएगे ठीक चलिए आगे देखते हैं सोचल मेडिया मार्केट कमपनी फिलिप कार्ड के ब्रांड बेजडर कौन किसे न्युक्त किया सभी लोग जबाब देंगे कि फिलिप कार्ड ने ब्रांड बेजडर किसे न्युक्त किया जल्दे दी कमेंट करेगा ये करेंड का सवाल है और करेंड की PDF आपको डिलिट टेलिग्राम पर मिलती है जहां आप दुर्गेश सरसर करके इन रने भी दुर्गेश पर देख सकते हैं नैनो मैक जिन की PDF सुबह आपको साड़े 6 बजे उपलब दो जाती है टेलिग्राम पर जल्दे दी कॉमेंट करिएगा जी हां मेरे प्यारे साथियो साड़े 9 बजे क्लास चलती है जिसका उद्देश आपका सेलेक्शन है इस प्रस्ने का उत्तर जो होगा A और B दोनों मतलब रणबीर कपूर और सरद्धा कपूर दोनों है ये दोनों फ्लिप कार्ड के ब्रांट अंबेश डर थे ठीक है इसलिए इस प्रस्ने का जो सही भी गल्फ होगा D होगा चलिए आगे बढ़ रहे हैं अगला प्रस्न नमबर 8 है निम्लिखित में से क्या इन्पुट डिवाइस नहीं है ये प्रस्ने कैसा है नकरात्मक है मतलब यहाँ पे पूछ रहा है कि यहाँ पर निम्लिखित में से कौन सा इन्पुट डिवाइस नहीं है तीन है और एक नहीं है तो जल्दी से कॉमेंट करिएगा सवाल का जबाब दीजिएगा कि अगर परिच्छा में होते तो इस प्रस्न का उत्तर आप क्या लगाते एकदम आसान जबाब दीजिएगा 50 प्रश्न की सीरीज आपके सेल बस के आधार पर आपके पाटिकरम के आधार पर है जैसे आपके परिच्छा में सेल बस में आता है देखें यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा बार कोड रीडर ये इन्पुट करता है आप्टिकल मार्क इसी हम OMR कहते है ये भी आता है लेकिन प्लाटर ये नहीं आता प्लाटर जी हाँ प्लाटर जो है ये इन्पुट डिवाइज नहीं जो चार्ट, ग्राफ, मेैज आधिको हाड कापी प्रिंट करता है इसे 3D प्रिंटिंग कहते है इसे क्या कहते हैं 3D printing कहते हैं लिखना चाहें लिख लिजेगा इसे क्या कहते हैं 3D printing के नाम से जानते हैं जबकि MICR जिसे हैं magnetic in character recognition कहते हैं फिर OMR optical mark recognition कहते हैं बार कोड डीडर यह सभी computer की input device है मतलब इस प्रशन का अगर सही वीकलब आप लगाएंगे ए जो गलत है वही सही है प्लाक्टर इस प्रशन का शही जबाब होगा हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन की तरह यहाँ से किसी के मन में कोई प्रशन हो कोई doubt हो तो जरूर comment करके पूछ सकता है ठिक हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन की तरह यहाँ पे मैं एक भी प्रशन एक टॉपिक ऐसा नहीं छोड़ूगा जो आपके स्रीज में जो सब के लिए निवा रहे है अठासो ताउन की विद्रों के समय भारत का वाइसरा है इन सभी की बारे में एक एक लाइन आपको बताना मेरे प्यारे सेचक सातियों यह वीडियो फेस्बूक पे यूटूब चैनल इलने विद्रगेस पर निसूठ लाइब आप देखिए यहाँ पर क्या होगा इस प्रश्टन का उतर आप लोगे ने बहुती सही जवाब दिया है डल्होजी की बादे हम लोग आगे बात करेंगे मिन्टो लाइड मीटल लैड इलिटल लाइड केनिंग इस प्रस्टन का सही जवाब होगा और ये भ्याद से देखते है 802 की विद्रों के समय जो भायसराभी जो भायसराभी बने इनी के समय में विध्रवा, पुनर्बिवा लाड कैनिंग से जुड़ा हुआ लिख लीजिएगा सबसे पहला बिद्वा पुनर बिवा कब आया था इनके समय अठारह सव अन्ठावन अगले प्रश्ण की तरफ प्रस नमबर 10 भारती उपद्रो का पिता की नहीं कहा जाता है जल्दी चे कॉमेंट करके जब आप दीजेगा भारती उपद्रो का पिता किशे के हते हैं जितने में साथीस वीडियो को देख रहे हैं जब आप जरूर देंगे ये मान कर देंगे कि आप परिच्छा हाल में बैठे हैं न कि आप इल लेनिक विद्रगेस के ऑनलेन क्लास में बैठे हैं तो जल्दी से जबाब दीजेगा बताई जल्दी से इस प्रस्ण का जबाब क्या होगा दस कोश्चन होगे सेर कर दीजे ताकि आप के साथ ही जो है उनको 44 प्रस्ण का लाब मिल सके क्योंकि परिच्छा वाले प्रस्ण है जो परिच्छा में हुबहु पूछे जाते हैं जी हाँ ये परिच्छा में हुबहु पूछे जाते हैं बताइए सभी लोग कमेंट करके दीखे भार्तिय उपंद्रों का पिता कहते हैं एकदम सही आप लोगों ने बताया है बाल गंगाधर तिलक को किसे बाल गंगाधर तिलक को एकदम सही जवाब है दीखे ये तिलक को उपादी वेलेंटाइन सिरोल लेंदी थी ये उपादी किस ने दिया था ये बड़ा प्रश्ण है किस ने दिया था उन्हें किस ने भारती उपद्रों का पिता कहा था कोई कमेंट करके बता सकता है इसे वेलेंटाइल सिरोल ने ये उपादी दिया था महराज की करांतिकारी अंदोलन में तिलक केसरी के नाम से ने जाता इने किया तिलक केसरी और तिलक ने अठाजो तिरपन में गड़पती जी हाँ गड़पती महत्सो कब तिलक पत्र में अठाजो पसकर मेला कहा इवजीत होता है पुषकर मेला कहां आयोजित होता है जल्दी से कॉमेंट करके देगे पुषकर मेला कहां आयोजित किया जाता है जल्दी से जबाब दीजेगा पुषकर मेला कहां आयोजित किया जाता है जल्दी से जबाब दीजेगा पुषकर मेला कहां आयोजित किया जाता है देखे अयोजित किया जाता है यहां काफी संख्या में बिदेशी परिटा कहते हैं दूसरा यहां पर हैं सभी लोग ध्यान देखिएगा कि बिहार में कौन-कौन सा मेला लगता किसी को पता है यहां पर सोनपूर का मेला लगता है सोनपूर मेला ठीक पृत्पच मेला स्रामडी मेला उत्तर प्रदेश में कौन-कौन सा मेला लगता है किसी को पता है लिखना चाहिए लिख लिजेगा उत्तर प्रदेश में नौचंदी मेला कुम्ब मेला खिचडी मेला उत्ता नाराणी मेला ऐसे बहुत सारे मेले हैं जो आपके परिच्छा में सीधे पूछे जाते हैं अगर मध्य परदेश की बात की जाए तो नागाजी का मेला रामलीला का मेला सिंहस्त कुम्भ मेला उजैन का मेला यहाँ पे लगते हैं इसलिए इस परशने का जो सही बीकल्प होगा आपका चौथा यह डीस का राइट एंस्वर्फ होगा हम आगे बढ़ रहा हैं अगले परशने की तरफ अगला परशना आपके बीच है सायद आपको दिख रहा होगा कह रहा है दिल्ली का जमा महजित का निर्मार किषने कराया था जबाब दीचे सभी लोग देखे दिल्ली के जमा महजित का निर्मार किषने करवाया था तो दिल्ली के जमा महजित का निर्मार है वो शाजहाने करवाया था किसने शाजहाने करवाया था और दिल्ली में लालकिला, लाहुर्द, द्वार, दिवाने आम, दिवाने खास, रंग महल, नौबत खाना, आधिका निर्मार साजहाने कराया था साजहां ने जामा महजित का निर्मार लेकिन इसके साजनिक निर्मार भी भाग के स्थापना की थी साजहां के सासनकाल को अस्थापत तिकला का स्वण यूग कहते हैं ध्यान दीजेगा साजहां के जो सासनकाल को अस्थापत तिकला का स्वण यूग कहते हैं अगर आप और लिखना चाहते हैं तो अगबर ने फतेपूर सीकरी का जामा महजिद बनवाया था और दिल्ली का जामा महजिद साजहा ने बनवाया था यह दोनों बात याद रखेगा का स्वणी योग कहा जाता है most important अगला है अपेंडिक्स 2019 सेन्य भास का योजन 18-27 माद 2019 के मद कहां किया गया था काफी important है इस पसने का उत्तर जो होगा वह होगा पूरे महाराष्ट में कहां पर होगा पूरे महाराष्ट में देखे यहां पर अफ्रीका भारत फील्ड पर से अपेंडिक्स 2019 का आवजन किया गया था ठीक है अगला प्रश्ण प्रथम भारती नोबिल पुरुसकार विजेता कौन थे प्रश्ण नमबर 14 जल्दी से जबाब दीजेगा जी हां मेरे प्यारे सिच्चक से जीएस के सिरीज का एलारम लगा लिजेगा ये क्लास अनंतकाल तक चलती रहेगी जब तक आपको सेलेक्शन ना मिल जाए हम यहां पर सभी तक्थ के बारे में ब्याक्षा करेंगे पूर्ण रुपेन ब्याक्षा करेंगे देखे नोबिल पुरुसकार के स्थापना सीडेन के बग्याने अलफ्रेट वेगनर के यादमे अलफ्रेट नोब पुरुसकार रविद्नाट टैगोर को दिया गया था किसे रविद्नाट टैगोर को कब 1913 में साहित का नोबल दिया गया था इनकी पुस्तक का नाम गितांजली था क्या था लिखना चाहें लिख लीजिएगा गितांजली के लिए इन्हें 1913 में शाहित का नोबल मिला था ठीक फिर उसके बाद सीवी रमन को 1903 में हरुगोविंद खुराना को 1968 में जबकि 1998 में अमर्थ सेन को कल्यानकारी अर्थव्योस्था के लिए नोबिल मुला था तो यहां तक मैं उमीद करता हूँ आप लोगों के जो कॉंसेप्ट थे वो पूरी तरह से किलियर हो गया यार आप 500 लोग है अगर 500 लोगों को सेर करेंगे तो यह वीडियो उन सभी साथियों तो पहुच जाएगा जितने लोग सेलेक्शन के लिए पढ़ रहे है चलिए बुरा यह लगता है कि जितने लोग लाइब देख रहे है उतने लोगों अभी तक लाइब तक नहीं किया भगवान तब भी आप सबका भला करें कोई मतलब नहीं है चलिए भारती नोबल प्रुसकार के बारे मैंने चारो बाते आपको ब्याक्यागर के बता दिया अब आपको ये बताना है नोबल प्रुसकार किन किन छित्रों में दिया जाता है उसका जवाब आप कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर दीजिएगा मैं थेज पढ़ा रहा हूँ सत्याथ प्रकास स्वामी धयानंद सरस्वती ने दिए द्यानर सस्वतिन ने इस ग्रंद के रचना हिंदे में की और इसमें कुल चौद्ध अध्याए है ठीक राजारा मोहरा के बारे में एक लाइन में कॉमेंट करके बताएगे आप कि राजारा मोहर का संबन्द किस्वे है अब हम आगे बढ़ते हैं कौन सा अनुछेत जम्मु कस्मीर को बिशेश दर्जा परदान करता है जित्ते लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं जल्दी से कमेंट करके बताएगे जब भी लोग कमेंट करके जो बताएगे 356 राष्टपती सासन किसमें लगता है राज्यों में ठीक अनुछेत 390 क्या है कोई बता सकता है ये 390 क्या है अनुछेत 395 भारती स्वदंता अधिनियम अनुछेत 74 द्वारा भारत सकर अधिनियम अनुछेत 75 द्था इनके अन्य पूरा का अधिनियमों को रद किया जाता है ये 1995 में कहा गया है ठीक है तीन सोनभ्वे में क्या कहा तै कूमेंप करके बताईएगा देखिए इस पमजन का उत्तर होगा मिकश्ची तीन सो 70 कह समाप्त किया गया है जरह कूमेंप करके बताईएगा है के लिगे अनुछ अगस्ट 2019 को समाप्त किया गया और जम्हू कस्मीर को राजिका दर्जा हटाकर केंसासी प्रदेश बनाये गया दो ने केंसासी प्रदेश बने उनका जबाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिएगा ठीक समझ मागे सबको इस प्रश्ण का जो उत्तर होगा वो अब इसका सही जबाब होगा बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया है ठीक हम आगे बढ़ रहें अगले प्रश्ण की तरफ एक छोटा सवाल मैं आपसे पूछूँगा कि भारत में कितने राज और कितनी किनसासी प्रदेश हैं जो लोग लाइट देख रहे हैं कमेंट जरू करेंगे भारत में वर्तमान राज और भारत में कितने किनसासी प्रदेश हैं सभी सासी जरू कमेंट करेंगे ठीक हैं पंद्रह तारिक से आपकी सुपर टेट की बैच शुरू हो रही है अगर आप चाहें तो जोड सकते हैं सभी लोग पंद्रह तारिक से आपके लिए इल्लनिप दुर्गेश पर भासा, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गडित, विज्ञान, सस्टी इन सभी के लिए शुरू होने जारी है चाहें तो आप जोड सकते हैं पुस्तक वी आर डिस्प्लेट के लेखक या लेखिका कौन है जबाब दीजिएगा दिखिए इस पुस्तक के लेखक मलाला इसभ जाई है इन्हें भी नोबल परश्कार मिला है तो आप जराब बताईएगा मलाला इसभ जाई किस देश से समद्धिव है और मलाला इसभ जाई कि पुस्तक जी हाँ अगर तस्नीमा नसरीन की देखा जाए इनकी कुछ प्रस्षिद पुस्तक के मैं आपको जरूर लिखवाना चाहूंगा ये है लज्जा बहुती प्रस्षिद पुस्तक के परिच्छाओं पुछी आती है चीग सोध इनकी प्रमुपुस्तक है जो परिच्छामे एकदम रट ली जिएगा किसकी तस्लीमा नसरीन की मुझे घर ले चलो ये तस्लीमा नसरीन की पुस्तक का नाम है अमार मे बेला अमार मे ए बेला ये तस्लीमा नसरीन की उन प्रमुपुस्तक है जो सबसे चादा परिच्छा में पूछी जाती है ससी थरूर की बात करें तो बताए ससी थरूर की कौन-कौन से पुस्तक के आपने पढ़ा है बताए वाई आएम हिंदू वाई आई आएम हिंदू बहुती प्रसित किताब इनकी है पैक्स इंडिया किसकी ससी थरूर की है हाँ ससी थरूर की दे ग्रेट इंडियन नौवेल इस ससी थरूर की तीन ऐसे पुस्तक है जो बार बार आपकी परिच्छा पूछा जाता है जी हां बार बार आपकी परिच्छा में पूछा जाता है जूली कॉलिंसन ऐसे अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो सायद आप परिच्छा में बीट नहीं कर पाएंगे उतनी आसान नहीं है जितना हम आप समझते हैं लेकिन अगर ऐसे प्रश्ण को पढ़ेंगे चाड़ भी गल को ब्याक्खा करेंगे यकीन मानिए परिच्छा में एक सिट आपकी जरूर होगी जूली कॉलिंसन जूली कॉलिंसन की प्रसिद्ध पुस्तक है ब्लेड टाइल्स ब्लेड टाइल्स हो सकता है आप परिच्छा में पूछ दे ब्लेड टाइल्स है स्नो ब्लाइंड जूली यह इनकी पुस्तक है स्नो ब्लाइंड हम आगे चलने अगले प्रस्ण की तरव इसकी इन सौट क्लिप कर लीजेगा अगला है आपके सामने प्रस्ण एकदम इन्पॉर्टेंट एकदम यूनिक प्रस्ण है सबी लोग ध्यान से देखेगा और जबाब दीजेगा भारत का राष्टपती लोग सबा में कितने सदस्चों को नामित करता बहुत इन्पॉर्टेंट प्रस्ण है सबी लोग बागी अन्य क्लास के लिए यहां पर जानकारी ले सकते हैं फेस्बूक पेज इले निपे दुर्गेश पर निसुलक है ठीक है ध्यान से दिखेगा भारत के राष्टपती लोग सबाम कितने सदस्चों को नामित कर सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट प्रस्ण है देखिए अनुछेद किसके अंतरगत 331 के आधार पर भात का राष्टपती लोग सबामें दो सदस्चों को नामित कर सकता है जबकि राज्य सबामें कितने 12 सदस्चों को नामित कर सकता है लेकिन याद रखिएगा इसे अभी कुछ दिनों के लिए पोश्पोन कर दिया गया है किस समिधान सदस्चों के तहाद पोश्पोन किया गया है कमेंट करके बताएगा एक छोटा से सवाल भारत का राष्टपती संसद में कुल कितने सदस्चों को मनोनित करता है कितने सदस्चों को मनोनित करता है संसद में जल्दी से कमेंट करके बताएगे अब ये देखना है कि सबसे सही सबसे पहला इस प्रशन का उत्तर कौन देता है जल्दी कमेंट करके बताइए कि सबसे पहले इस प्रशन का जवाब कौन देता है कि भारत का जो राष्टपती है वो कितने सदुष्टों की मनों नित करता है संसद में बताई जल्दी से कमेंट करके जल्दी दे कमेंट करिएगा मेरे पैरे सिचक साती हो सभी साती फटापट कमेंट करिएगा अब बदे आप लोग जबाबी नहीं देते हैं यही हाल है कि जब हम पढ़ाते हैं तो आप जबाबी नहीं देते हैं चली ध्यांज दिखेगा बारह प्लस दो तो कुल 14 लोग को मनुनित करता है अगला है निमिकित में से किस एक अनुश्यत को डाक्टर भीम राम अमेडिकर ने श्वमिदान की आत्मायों हर्दय कहा गया ध्यांज दिखेगा इसके तीन उत्तर होते हैं पहला एंस्वर अध्यांज लिखेगा तीन उत्तर नहीं लिखवा रहा हूं प्रस ताउना दूसरा मूल अधिकार तीसरा अनुश्यत 32 अगर अंबेडिकर सब्द का पुरियोग किया गया है तब वहाँ पे अनुश्यत 32 लगाएंगे ध्यान दीजेगा अगर यह कह देता कि भात के स्वमिदान की आत्मा हिर्दय किसे कहते हैं तब आपका उत्तर प्रस्तावना इसे उद्देशिका कहते हैं प्रस ठीक इसरे इस प्रस्ट नगाउत्तर के अगड़ी अब ज़रा कमेंट करके बताइए उनुश्यत 14 क्या है उनुश्यत 29 क्या है पचीज यह तीनों परिच्छा के दिश्टिकोंचे सबसे जादा महत्यपूर्ण है अगर ऐसी क्लास यूटूब पे मिल जा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा उनुश्यत 14 क्या है सब लोग वताइएगा फ्रेटा में की इक्विल्टी क्या है उनुश्यत 29 क्या है परिच्छा के इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट है यह फंडामेंटल राइड भारतिश्चमिधान का इसे भाग तीन कहते हैं भाग ती कि बाजार में रियल एस्टेट किसे कहा जाता है आपके सेलबस में आपके सेलबस में अर्थसास्त्र भी है अर्थ विवस्ता भी है ठीक जल्दे से कमेंट करके बताइएगा वाग फटा-पट कमेंट करियेगा जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं जी हाँ पंद्रा तारिक से आपके लिए नई बैच शुरू हो रही है पंद्रा तारिक से पचास दिर्टी बैच में आप जोड़ सकते हैं फेस्बुक पे टेलीग्राम पर दुर्गेश सरस्थकर के जोड़िएगा निसुल क्लास का अनंद लीजिए बागी अने क्लास के लिए जोड़ सकते हैं संपत्ती बाजार में रियल स्टेट्मेंट कहा जाता है जल्दी से जवाब दीजेगा इस पशन का उत्तर होगा भूमी एवं रहायसी छेत्र को इसे रियल स्टेट कहते हैं क्यों क्योंकि रियल स्टेट का मतलब होता है घर या आफिस के लिए संपत्ति का निर्माण करना रियल स्टेट इंडिस्ट्रीज में सेल्स मैनेजर ठीक उसी प्रकार संपत्ति बेचकर अपनी कंपनी के लिए बिजनेस लाता है जिस परकार एक बैंक, सेल्स मैनेजर, लोन, मैचिवल, फंड या क्रेडिट कार्ड बिल्डिंग, मार्सिन गुरूप, एंसीटी प्रड़क्ट आदी हैं इसलिए प्रश्ट का उत्तर जो होगा यह होगा चाहें तो आप इसकी स्कीन सॉट क्लिक कर ले साड़ी नो बजे प्रदिन चलती है, जी हाँ, सलेक्शन वाली क्लास है, अब आपके सामने हैं, प्रश्ट नमबर 21, भारत 27 मार्श को अंतरश्म उगरा को मार गिराने में, सच्छम एंटी सैटिलाइट, मिसाइल का सफल परिछल किया, भारत की यह प्लब्दी प्राप्त करन होगा, जल्दी से कमेंट करके बताईएगा, डियो का फूल फर्म क्या होगा, ठीक, जल्दी कमेंट करके बताईए, बताईए सभी लोग, डियो को फूल फर्म क्या होगा, जो भी साथी वीडियो को देख रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताएं, कि डियो का फूल फर्म क कब हुई थी जदी कमेंट करेंगे बताइए देखिए डियाइडियों को फूल पाम सभी लोग को बताना है डिफेंस रिसर्च उसके बाद डिफेंस रिसर्च एंड डवलप मेंड और्गनाइजेशन यह डियाइडियों को उत्तर जो होगा चौथा देश होगा कैसे डियाइडियों ने 27 मार्च अपी जब्दुलकलाम द्व्याज़ जो उडिफेंस सक्ति के तहट किसके मिशन सक्ति के तहट मिशन शक्ति के अताद सफल परिच्छन किया था इस परिच्छन में देखा जाए तो पहले पे अगर हमें लेकिए पर यूएश्य है दूसरे पर कौन है रहा कमेंट करके बताईए चीन है लेकिन भारत की बात चोत्य स्थान पर आता ठीक पहले पर रूसर पर रूसर दूसरे पर ठीक है अब अगला है बिश्ग का सबसे ऊचा जवार कहा आता है बिश्यू का सबसे उचा जवार कहां पर आता है आई ये जहां से देखते हैं देखिए जवार भाटा के बारे मैं आपको थोड़ा से असपश्ट रूप से बताना चाहूंगा पहले इस प्रशने का उत्तर दे लिजेगा फिर मैं आपको बताऊंगा कि जवार सबसे ज़्यादा कहां पर आता है सबसे ज़्यादा उचा जवार सबी लोग फटा पर कॉमेंट करिएगा ठीक बदेए जबी लोग कॉमेंट करके सबी लोग फटा पर ज़रू कमेंट करिएगा देखिए मैं आप इस प्रश्ण को अच्छ से समझाने के लिए मैं इसे डिफाइंड करने जा रहा हूँ जो आरो भाटा क्या होता है ध्यान से देखेगा यहां से एक प्रिच्छा में आपके प्रश्ण आते हैं कि इस किसार कलीजे इसका उत्तर में बता दे रहा हूँ फंडि की खाडी क्या होगी फंडि की खाडी यह फंडि क्खाडी जो है यह कहां पर है U.S.A. यह एक महासागरे में आता है इसकी उचाईक एकर बात करे 18 मेटर 18 मीटर उंचा जी 18 मीटर उंचा आता है इसका एक छोटा हिस्सा मेरे की राजी की मेन को छूता है खमाद दिखाड़ी की कोणी है कर्च दिखाड़ी अफसाग पुत्र हिस्चे में है आई इसके बारे में जौर भाटा को अच्चे समझते हैं इसको स्किन सोट कर लिजएगा देखें यहां से ध्यां से देखेगा यह हमारा शूर्य हो गया यह हमारा शूर्य हो गया यह बीच में हमारी प्रिथिवी हो गई यह हमारी बीच में क्या हो गई प्रिथिवी हो गई अब यहां पर हम चंद्रमा के तीन इस्ति बनाते हैं एक दो इस्तिती, तीन इस्तिती, चार इस्ति, ध्यान से देखेगा, जब सूर और चंद्रमा, शूर पिथिवी चंद्रमा, किस पर होंगे देखे ये, सम कोण पर होंगे, जब किस पर होंगे, सम कोण पर होंगे, 90 डिगरी पर होंगे, तो लगुजवार आएगा, क्या लगुज जौर कब आएगा द्धान से दिखेगा एक तो यह कंडीशन दूसरी यह मैं इस कंडीशन में क्या आएगा लगु जौर आएगा कितना लगुजौर आएगा मतलब है एक जवार आने के बाद अगला जवार एक जवार आने के बाढमन मिनट की देरिस आता है कितने ऐह द्हान से देखते हैं कैसे यह हो ग invent κα Bullya यह हमारी के चंड्रमा हो गया ठीक यहा पर एक कि आगसा सकती है एक साथ हो गई यहाँ पर आपका सूर है यहाँ पर आपका सन है अब अगर यहाँ पर माना रात के दस बजे ज्वार आता है कि दस बजे ज्वार आता है अगले ज्वार के दिन क्या होगा ध्यान से देखिएगा अगले ज्वार के समय फिर प्रितिवी अपनी एक चक् करेगी क्या तब तक चंद्रमा इहां इंतजार करेगा जी नहीं चंद्रमा यहां आ जाएगा मने जवार लाने के लिए पिथिवी को इतनी दूरी और तै करने पड़ेगी कितनी दूरी 12 डिगरी दो मिनट इतनी दूरी को तै करने के लिए पिथिवी को कितना 52 मिनट का समय ल ठीक चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरह कि अगला है चिपको अंदोलन का संबंद किस्चे रहा है जी हाँ यह पर्यावण का सिरीज है और पर्यावण आपके पाटिकरम में भली भात ही दिया गया है चल्दी से कमेंट करके बताइएगा सभी साथ है सभी लोग फटाबर जरू कमेंट करें यह जब आप लोग पढ़ेंगे तो बहुत सरे लोग बखलोली करने के लिया जाएंगे तो उनकी बखलोली को ध्याने मत दीजेगा आराम से पढ़ते रिएगा विके रेश के गोड़े रेश में अच्छे लगते हैं खेत्मनी चिपक चिपक आंदोलन ये वन कटाई को रोकने से सम्बन्त में है इसकी शुरूआत उतराखन में 1973 से होती है लोग यह के पेडों को चिपक कर क्या करते हैं यहाँ पर चिपक आंदोलन के प्रेंदता कौन कौन है जलदी से गौन कौन है जलदी सबी से कोमेंट करके जबाब जरूर दीजिएगा सभी लोग सुंदरलाल बहुडा चंडी परसाद भट यह प्रमुक्स रहोगी थे चिपकोंदल के प्रिटता और चंडी परसाद भट यह तिहत्तर में कहां पर चमूली जी लिए कहां से चमूली किस अस्थान से तो गुपेशुर गुपेशुर नमा का स्थान से इसके शुरुआत हुए थी इस प्रशन का उत्तर यह है अब मेरा सवाल है आपसे अपिकोंदलन क्या है अपिकोंदलन क्या है इसका जवाब आप सभी कॉमेंट बॉक्स में दीजिएगा अपिकोंदलन क्या ह अपिकों अंदोलन क्या है सभी साथ इस प्रशन का जबाब जरूर देंगे अगला को कर रेलवेश्ट राज्यों में से कि स्राजिश्य होकर नहीं गुजरता शबी लोग फटापर कमेंट करेंगे और कमेंट करके दिएगे सवाल का जबाब देंगे जिसमा द्यम से आपको ज से करनाटा लेकिन यह है केरल लाज्यों से होकर नहीं जाता इसलिए प्रशन का उत्तर होगा भी होगा ठीक है ध्यान से समझेगा और यह गोवा के मजगाओं गुजरतियों करनाटा के मैंगलोरिश्ट रसंद जाती इसकी लंबाई अगर देखा जाए तो साथ सो साथ किलो मिल्टर है ठीक किस इधन के कराण पर्यावण में नियूंतम प्रदूसर होता है मोस्ट इंपॉर्टेंड आपके सेल्बस में है आपके पाटिकरम में है तो जल्दी से कॉमेंट करिएगा और देगे पस्टने काजब आप दीजेगा सभी लोग जवाब जरू दीजेगा देगे अपिकों आंदोलन का भी शंबंद जंगल बचाओशे है इस प्रश्टने का उत्तर क्या होगा जी हाँ है रोजन इसका सही जवाब होगा जित्ते लोगों इस प्रश्टन का उत्तर हैड्रोजन बताया है उन सभी के जवाब सही है क्या आपको क्लस समझ में आ रही है क्या जो मैं पढ़ा रहा हूँ उससे अप संतुष्ट है अगर है तो बहुत अच्छी बात है नहीं है अपना समय मत बरबात करेगा आपका समय क कीमती है और आपके सेलेक्षन का हरे मिनट महत्त्य पूर्ण है ठिक है अगला प्रश्चन क्या है जबाब दीजेगा उब जल्डे से जवाब दीजेगा पर इस चाहिंग बताई ट्रेन 18 क्या है? देखे ट्रेन भारत की अत्यदिनिक रेल गाड़ी है यह भारत में निर्मित होने वाली पहली सेमी हाइस्पीड ट्रेन है जो इंजन रही थे और यहां इसका नाम ट्रेन 18 रखा गया यह सताबदी एक्सप्रेस की जगा लेने वाली है इसका पहला परिच्छन 29 अक्टूबर को हुआ था 29 अक्टूबर 2018 को इसका पहला परिच्छन हुआ था इसकी अधिक्तम अगर चाल की बात करे 160 किलो मीटर प्रति घंटा है और इसका नाम बदल कर बंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्चन की तरफ महत्मा जोती बाप फुले द्वारा किस संक्टन के स्टा की गे ति समय लोग जगा 1873 में 1873 में महत्मा जोती बाप फुले द्वारा किस संक्टन की अस्थापना की गई थी जब आप जरूर दीजेगा आप लोग सेलेक्शन लेने वाले सरकारी मास्टर बनेंगे भवेशे में तो देखे मात्मार्ट जोतिवाफ फुले द्वारा कि संग्टन के स्थापना की गई थी या सत्य शोधक समाज सत्य सोधब समाज के स्थापना किया गया था कब 1873 में इसका उदेश समाज के कम जोर उबर को समाजिक ने उनिस सत्रियों के लिए अनिक पाट सालाएं आना थाले खोले जोतिवाफ में धर्म पुराणों का भंडापूर इसारक चेताउनी है 888 में लोग इन्हें महात्मा कहने लगे इस पर निकाउत्तर शी होगा सवन मैं सबको अगला सभी लोग फटा पर जवाब देंगे अंतर राष्टी मुद्रा कोस का मुख्याले कहाँ पर है सभी साती फटा पर जवाब दिजेगा जी हैं पंद्रा तारिक से आपके लिए और लेन बैस शुरू हरी आप जोड़ सकते हैं टेलीग्राम पर दुर्गेश सर्च करक सभी साती टेलीग्राम जरूर जोइन करेंगे डिस्किप्शन में इसकी लिंक है क्लास नोट्स के समन्द में जानकारी चीत इस नंबर पर वाट्सेप करके जानकारी ले शकते हैं मेरी क्लास आपको निसुल्क देशित में राष्टित में उपलब्द है दिखे वास अंतर सद्रच मुद्रा इसे आई एम एफ कहते हैं इंटरनेस्नल मोनेटरी फंड ये एक अंतराची संस्ता है जो अपने सदश देशों को आर्थिक इस्तिती पर नजह रखती है और उन्हें तखनीकी सहता भी प्रदान करती है इसका मुख्याले वासिंग्वार्टन ताइस सब्सक्राइब को होई थी कितने देशों की सहमती से तो 29 देशों की सहमती से इसकी अस्थापना होई थी इसका मुख्याले वासिंग्वार्टन यस्ष्यमें अगला प्रश्नाव के सामने है निमनिमेंस कि स्राज में एक रूपए में एक किलो चावल यजना सुरू की गई एक रूपए में एक किलो चावल बताइए जबाब दीजेगा सभी लोग सभी साथी जो लोग वीडियो को लाइप देख रहे हैं जन्दी से कॉमेंट करिएगा और दिये के प्रश्नका जबाब दीजेगा जल्दी जबाब दीजेगा सभी साथी सभी लोग फटापट कॉमेंट करिएगा कि एक रूपए में एक किलो चावल यजना की सुरू बाद किशने किया था इस प्रश्ने का उत्तर होगा तमिल नेडू सरकार ने तमिल नेडू सरकार में इन्हेंनों गोस्रमा पत्र में दे के रूप में होगी पाकी के लिए जोइन कर सकते हैं यह लेने के द्रगेश पर टेलीग्राम पर निसुल्ख है अपके साथ अगला है हाल ही में भाद के पधान मंत्री नेंद्र मोदी वह भारत और रूस के बीच राणनी साज़ेदारी की अभूत्पुन योगदान के देखे भारत रतन भारत का सबसे बड़ा नागरिक प्रशकार है ठीक किस इन नेडियल मेंडल अफ फ्रडंव तक यह हैं अमेरिका कि सबसे बड़ा प्रुषकार है जायत मेडल है यह किसका है स्वंगत अरब अमीरात का शायुक्त अरब अमिरात का सबसे बड़ा नागरिक प्रश्कार है तो बताई इस प्रशने का उत्तर क्या होगा ये रूस का सबसे बड़ा प्रश्कार है तो आप लोग इस चारो प्रश्न का उत्तर मिल गया सभी को चारो प्रश्न का उत्तर मिल गया न इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा डीस का शही जवाब होगा क्या सबको समझ में आ गया जित्ते लोग इस वीडियो को देख रहे हैं चाहिसे फेस्बुक पे चाहिए यूटुब पे जहां भी आप देख रहे हैं अभी 30 प्रेस्ट वे 20 प्रेस्ट और होने हैं अभी आपके अगला है टाइगर बूर्ट्स का नाम किस्ते संबन्दीत है टाइगर बूर्ट्स का नाम किस्ते संबन्दीत है most important सभी लोग जवाब दीजेगा यह अमेरिका के एक गोल्फ खिला रही है यह अमेरिका के एक गोल्फ के खिला रही है ठीक है अगला जिसको वीडियो साफ नहीं देख रहा है बिडियो की क्वालिटी बढ़ा सकता है ठीक अब ध्यान दीजेगा प्रथम ACI खेल का आउजन अस्तल था प्रथम ACI खेल का आउजन अस्तल था जल्दी से कॉमेंट करके बताईएगा जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं कव हुआ था कहा पे? नयविडिल्नी में हुआ था कि तहाँ पे? तिशमें इग्यारत देशों की टीमों ने हिस्सा लिया था जिसमें 489 खिलाडी थे खिलाडी सेंगें कितनी थी? 489 थी इसमें पर्थम तीन जापान भारत इरान को प्राप्थ हुए थे फिर आगे चलके नौवा एसी आई नौवा भी दिल्ली में होता है कहाँ पर दिल्ली में कब 1982 में 1982 में ठीक है अब रेड क्रास दीवस कम मनाया जाता है जल्दी से कॉमेंट करके जवाब दीजेगा कि रेड क्रास दीवस कम मनाया जाता है जल्दी से कॉमेंट करिएगा मेरे प्यारे सिचक्षातियों जल्दी से जवाब दीजेगा लिखे मैं इसके चारोग बारें बता रहा हूँ रेड क्रास दिवस कम मनाया जाता है पांच से तंबर से चल दिवस मनाया जाता है ठिक 27 फरोरी को तो कुछ नहीं है लेकिन अगर 28 फरोरी होता तो दिज्ञान दिवस होता ठिक 8 मही को रेड क्रास दिवस मनाते है ठिक 8 मही को रेट क्रास दिवश मनाते हैं ठीक कोई दिक्कत किसी को कोई समस्या नहीं है न चलिए सत्र मही दिया है तो सत्र मही को बिश्व दूर संचार दिवश बिश्व दूर संचार दिवश मनाते हैं ठीक है किलियर होगे किसी कोई डाउट है अगला है pound किस देश की मुद्रा है pound किस देश की मुद्रा कि ग्रिए लेड्ट का और इसे सब्धिका ही है तो जित्ते लोगों इस प्रेशन ठिक, समझ मारे सब को, कोई दिक्कत, कोई समस्या, नहीं है न, चलिए, हमागे बढ़ रहे हैं, अगले प्रश्णी की तरह, इस प्रश्णी का उत्तर क्या होगा, ए, राइट एंसर होगा, चाहे तो आप इसकी स्कीन सॉट क्लिक कर लें, सबी लोग, अगला है, उठाए हुए हतोरिम का सवाल है, सिर्व गत्ती सकती, गत्तो कर सकती, बेद्धा सकती, ने सकती, क्या होगा, सभी लोग जबाब दीजेगा, बताएए सभी लोग, सभी लोग जबाब जरूर दीजे, देखे, उठाएए तोरिम क्या होता है, जबाब दिखरिएगा, 35, इन्हें द्ध्वानी सकती होती है, कौनसी, द्ध्वानी सकती होती है, डिप्थिरिया और पोलियों को रोका जा सकता है कैसे डिप्थिरिया और पोलियों रोगों को टीका खरण के द्वारा रोका जा सकता है किसे टीका खरण के द्वारा रोका जा सकता है डिप्थिरिया के लिए अगर डिप्थिरिया की बात करें इसके पिटी का ठीका लगता है डी पी टी का लगता है पोलियों की अगर हम बात करें तो पोलियों के लिए ओपी वी का टी का लगता है याद रखेगा ठीक यह दोनों प्रस्टन की स्किंसोर्ट कर लीजेगा कि अगला प्रस्टन आपके सामने है स्याद आपको दिख रहा होगा 37 समुद्र में जल किस प्रक्रिया के द्वारा सुद्ध किया जा सकता है जल्दी से कॉमेंट करके बताईएगा सबी लोग ये पच्छास प्रस्टन आपके लिए इलनेवी दुर्गेश पर आपके सेलबस के अधार पर सिच्छल भट्टी जूनियर परिच्छा के लिए महत्रपून है ठीक ये कुछ लोग 35 करें गलत है तो द्यान से देख लीजेगा 35 में उठाए हुए हज़ोड़े में द्वानी सकती होती है समदर के जल को किस प्रक्रिया दौरा सुद्ध किया जा सकता है शैंतिश नमबर बताएगा ये आश्मन के दौरा किसके दौरा आश्मन के दौरा बिस्व में ऐसे अनेक समुद्धी देश हैं जहाँ पर प्रयाप्त मात्रा पेजल नहीं है वहाँ पर समुद्ध जल को पेजल प्राप्त करने के लिए आश्मन विधी का ही प्रियोग करते है 38 उर्जा का मुख्य सुरोत क्या है बदाएए उर्जा का प्रमुख्य सुरोत क्या है उर्जा का प्रमुख्य सुरोत क्या है इसमें से जवाब जरूर दीजिएगा यह होगा कार्बो हैड्रेट क्या होगा कार्बो हैड्रेट इस पस्तन का सही जवाब होगा कर्भो हैड्रेट से कारबन हैड्रोजन में आक्सीजन होते हैं जो उर्जा प्रदान करते हैं मंड ग्लाइकोजन गुलकोज सरकरा ये मीठी भी होते हैं ये सरी में सक्तिपन करने का प्रमुख सुरोत होते हैं विटामिन क्या करते हैं हमारे सरीर में कॉमेंट करके बताएगा अगला है 49, चुम्बकी सुई किस तरफ शंकेत करती है, हमेशा याद रखेगा, एकदम आसान सवाल है चुम्बकी सुई कॉमपास में देखा होगा, जिसका चीन के अभिसकार धन राजवनसन ने किया था कॉमपास का अभिसकार चीन में हुआ था, बताएए देखें, यह हमेशा आपने मैप में देखा होगा, ऐसी चिन होता है ऐसी, इसका मतलब होता है, यह हमेशा उत्तर दिशा के तरफ बताता है और धुरूत आरा किस दिशा का घोतक है, कॉमेंट करके बताएगा सभी लोग, इसकी अधार पर अन दिशा याद कर सकते हैं एक छोटा सवाल, भारत में कितने राज्य हैं, भारत में राज्य कितने हैं, और केंद्र सासित कितने हैं यह ज़ां के सेलबस में है, सभी लोग जवाब जरूर दीजेगा, बहुत से लोग इस प्रशन का उत्तर गलत बता रहे हैं इसलिए मैंने यह प्रशन दिया था, जी हाँ, पंद्रह तारिक से सिच्छब भरती की न्यूबैच हो रही है, चाहें आप वहाँ पे जुड सकते हैं यह जौनपूर से होगी, मेरी क्लास आपको निसुलक देशित में राश्टेते मिलती है राज्जे देखिए 28 राज्जे, कैसे 28 राज्जे, पहले 29 राज हुआ करता था, लेकिन एक राज्जे कम हो गया, कौन जम्मू कस्मीर, अब इसकी संक्या 28, अगर केंसाजी प्रदेश की बात करें, पहले 7 था, फिर 2 बन गए, फिर माइनस 1 हो गया, अब हो गया 28, आठ हो गया, अब जैसे इसकी एक कप घटा था, ये घटा था, पांच अगस्त 2019 को, लेकिन एक नया कप जुड़ा, ये जुड़ा था, 26 जन्वरी 2020 को, दादर नगर हवेली दवन दिप को एक कर दिया गया, जिसकी संक्या घट गई, अब केंसाजी प्रदेश 8 और राज 28 तो 28 रा जल्दी से कॉमेंट करके बताईए, जल्दी से कॉमेंट कर बताईए, एक रेस के गोड़े, रेस में अच्छे रखते खेत में नहीं, फोर में दचता अधिक्तम है, ये पूर्ण भार के आधिये पर चलता है, इस परस्टने का जो शही बीकलपो का, 40 का वह आपका है, इसक भारन ट्रांस्फार्मर की चमता अधिक होती है, अगरे इसके सूत्र की बात करें, ये होता है, आउटपुट, शक्ति, गुड़े, 1000 बटे, इनपुट, सक्ति, ये इसका फार्मूला होता है, ठीक है, ये इसका सूत्र होता है, ट्रांस्फार्मर की दच्छता ग्याद करने ठीक है ट्रस्फर्मर का दच्चता ग्याद करने का यह इसका सोत्र है ठीक चाहें तो इसकी इंसर्ट क्लिप कर लें अगला है आपके सामने अब हम रेजिनिंग की सुरुवात करते हैं यहाँ पर ध्यान दिजिएगा आपके पाट करम में रेजिनिंग है यहाँ पर कहरा है येदि किसी कुट भासा में प्लस कार्थ गुड़े हो जाए प्लस कर्द क्या हो जाए गुड़ा और माइनस को प्लस और गुड़े को भाग और भाग को माइनस प्रस्तूत करता है तो निम्लिकित क्या होगा तो आठ भागे चार है तो भाग क्या हो जाएगा माइनस आठ माइनस चार तो हो जाएगा आठ माइनस चार गुड़े का क्या ह 27 28 में दो हो गया च्छाँ 27-27 इस प्र pledge क्या होगा सिए ठीक गोंच भेशिए सबको कोई दाउड किसी को को निखत सब कर जिनकों नहीं आतों गलत लगेगा न ठीक है जिनको खुद नहीं आतों गलत लगेगा जाके एंसे चेक करें एक प्रश्ण गलत हो जा फिर आप बताएं एंसे चेक करिएगा अच्छी बुक्त अथंटिक बुक्त कथन क्या भारत में अनुवानसिक रूप में संसोधित बिनवला के उ अठाली आजाना चाहिए तर्ग हां का पास उपादन बढ़ाने के सही एक मात तरीका है नहीं इन बीजों का मनुस पर हानिकारा प्रभाब परता है अनुचा अथा इनका उप्योग नहीं क्या जाना चाहिए कथन के आधार पर आपको कारण असप्ष्ट करना है धान दिज इसका केवल तरक दो ठोस है कैसे नहीं इन बीजों का मनुस पर हानिकारा प्रभा परता सही बात अता है इनका उप्योग नहीं क्या जाना चाहिए इसलिए अनुवासी कुरुप से संसोधी बिनौला को उप्योग से ततकाल उठा लेना चाहिए इस प्रश्न का उत्तर बी क्या होगा बी होगा क्या होगा बी होगा ठीक समझ मैं आपको कोई देखकर चलिए जिन लोगों को दिमा की बुखार से क्रस्ट होने का निदान क्या है उन्हें स्सक्षाल से अलग मात्यों में दाखिल क्याता है सबी जवाब दीजएगा देखेश्याis 802 दिखेएगा इसमें क्याय किस सहर में बहुत से लोगों के अधिदिक संक्रामग दिमा की वुखार से पिडित होने के सोचना है इसमें क्या होगा बिहाग ग्रस्थ होने के निदान किया जैने उन्हें अस्पताल अलग वाड़न देखिल किया जै सरकार को सभी नाइव ऐसे रोगियों से अउलिम्बन अस्पताल भ क्या यहां प्रश्न में आपके लिए लगता हीं और पूरा एंचियां ट काडा है निचोड, निचोड कर अगल आपके सामने है क्या आपके सेल बस में घरी है एक बास ध्यान से दीखिएगा क्याक म्यूर्ट होगा, यहां कुछ नहीं करना है वैसे आपको online class में मैं इसको अच्छा पढ़ा दूँगा लेकि यहां पर होगा बारह एक दो तीर चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारह कितने बजें ग्यारा बजें ग्यारा कैसे बजेगा यह दिखें यह ग्यारा होगा यह अब एक जेट ग् की बीच में एक कशन अंतर है तो जब एक कशन अंतर होता है तो यहां पर तीस एंसका कोण एगजेट को उत अब यहां कह रहा है स्रीमति सुसिला ने अपनी साधी की वर्सगांट मंगलवाद तीस सितम और इस सो तानवव मनाई अपनी अगली साधी की वर्सगांट वह उसी दिन कब मनाएंगी जरा कोमेंट करके बताईएगा आईए इस विशे पे हम आपका बड़ा लंबा समय कीचेंगे इसकी स्किन सॉर्ट कर लीजिएगा यह सवाल थोड़ा सा आपका बड़ा लगेगा ठीक है यह सवाल थोड़ा सा बड़ा होगा कैसे आईए देखते है सुसिलान अपने साधी के वर्सगांट तीस से नमबर सतान ठीक है धान देजेगा तीस सितमों 297 को इन्होंने क्या किया अपना जंदिन मनाया इस दिन कौन सा दिन है मंगलवार अब हम 97 से separate 98 के तरफ चलेंगे तो 98 क्या होगा 900 99 तो मंगलवार के बाद एक दिन जुड़े आएगा यहाँ पर हो जाएगा बुद्धुवार क्योंकि एक दिन हैहाँ पर होगा फिर 999 माएंगे यहाँ पर भी क्या होगा एक दिन जुड़ेगा तो बुद्धवार के बाद प्रहस्पतिवार होगा यहाँ पर एक दिन जुड़ेगा लेकिन जब हम यहाँ से इसके आगे सन 2000 में आएंगे सन 2000 को जो फरवरी है इसमें दो दिन जुड़ेगा क्यों फरवरी जो हता है यहां पर 29 का होगा जब 29 का फरवरी होगा इस महिने में क्यों 13 के बाद ही सिदंबर आता है तो यहाँ पर रभीवार होगा, फिर 2009 में जाएंगे तो सोमोर होगा, एक दिं चुड़ेगा, 2003 में जाएंगे तो मंगलवार होगा और यही पूछा है अगला जन दिन उनका कब होगा तो कब होगा 2003 में तो सितंबर चला था न तो 30 सितंबर 2003 को उनका बड़े मंगलवार को पड़ेगा कपड़ेगा मंगलवार को कलेंडर आपके पाटकरम में है कलेंडर आपके सेलबस में है सब को समझ में आ गया वैसे हम लो बार को याद रखेगा 11 बजे से लेकर 4 बजे तक नान स्टाप संपूर भारत का भुगोल के लेगी इसलिए आप लोग 11 बजे सुबर रवी बार को तयार रहेगा लाइब क्लास होगी जिया संपूर भारत का भुगोल चाहे जियस के लिए पढ़ने हो फर्स्ट पेपर के लि मैं दुबारा इसे समझा दूँगा ठीक है आवकास का मकसद आराम आनन और फिर से उर्जा लवरेज होना है आम तोर पर लोग छुट्टी में बाहर गुमने के लिए जाते हैं वही ठक जाते हैं निसकर्स क्या होगा जल्दी से कॉमेंट करके बताइएगा सभी लोग फट को मिलेगी डिस्किप्शन इसका लिंक होगा अगर फेस्बुक है इलनी भी तुरकेश बताइए निसकर्स इसका क्या होगा 46 देखिए आवकास आराम करने के लिए होता है बाहर घुमना और एक अलग वातावरान खुद आनन से भर देता है अगर यहां पर देखा जाए इस दोनों कथन का हिसाब से तो कथन केवल निसकर्श एक में लागू होता है इसलिएस प्रशन का होगा इसका सही जबाब होगा एक क्या होगा जो है आराम आनंद फिर से उचल अब रेज आराम तौर पर लोग छुट्टी बाहर घुमने के लिए जाते हैं लेकिन यहां पर कह रहा है कि आवकास आराम करने के लिए होता है यह बात उपर हमें दोनों कथल में असपश्ट हुआ कि छिक कि दो हजार दो में फरवरी 29 का नहीं होता कि दिखिए यहां पर अगला प्रस्ट दिया है कि सैंता अलिश कि केरा इस प्रस्टन कथन तत्तों के प्रावन दर्शाय गया है अच्छा वह काफी बड़ा है ना चलिश को छोड़ देते हैं बताई ज़र कमेंट करें सभी लोग जो ळोग लाइम देखर है जल्दी trap करें करें adapting सामिल कर लिए जाए कि कातार में कुल लड़के की संक्षा ठाइस हो जाए थी यह बहुत ही आसान प्रस्टन है इसको हल करने का तरीका क्या है अगर वर्तमान कतार में देखा जाए तो कुल कितने लोग थे चार ना, एक बारह से चार है और दायां से कितना है बारह है, तो दोनों को जोड़ागा कितना हो जाएगा तो हो जाएगा बारह प्लस चार माइनस एक, मने कुल 12-14 में से गया 15 खतार में कुल लोग 15 है 28 लड़के करने के लिए कितने सामिल करने पड़ेंगे 28-15 बड़ाबर तियर, मानि 28 करने के लिए उसमें 13 लड़के और शामिल करने पड़ेंगे, इसलिए सब से इसएग होगी कोई डाउट कोई प्रश्न कोई समस्या है तो पूछ सकते हैं सबका क्लियर हुआ न चलि उन्चास को ध्यान से पढ़िएगा उन्चास को ध्यान से क्या रखुल पन्नों के संख्या कितनी है जवाब बताईएगा मैंने इस पुस्तक के प्रारभ में 132 पन्ने गिने मेरी पत्ने इसी पुस्तक के अंत से शुरू करके 138 पन्ने गिने ठीक ये कहो गया अब इसमें बताना है कि चारों गल्प मेंसे आपकी साब से क्या सही होगा जवाब दीजिएगा कॉमेंट करने के बाद सभी साथी सभी लोग जवाब दिरूर दीजिएगा बताई से विलू को जल्दी बताएं साड़े मजे क्लास मॉबाइल में बड़ लगा लीजे निखित का उस्तर बहुत आसान होगा क्या कथन एक और दो दोनों का डाक्रा मिलाकर भी प्रस्ञे का उतर देने के है आप सबी कोई डौर तो नहीं है न कि चलिए आप आखरी प्रस्ण आज का है कि प्रस्ण नमबर पचास जल्दी से गरिएगा और जवाब दीजे अच्छा सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब जोड़ सकते हैं टेली गराम पर आप दुर्गेश सर्च करके इल लर्नी पर जोड़ सकते हैं समथ प्रकारइब इसमें से किसका सम्म्द किश्ट्र है सभी जवाब दीजेगा अईडिया ब्रेन में वाटर बॉर्ट में वेयाइब ब्रक पॉच्छे शबी लोग बताइए सबी साति जो लोग वीडियो को लाइब देख रहें जल्दी से कोमेंट करके बताएंगे जी हाँ सबी साति पंद्रह से आपके लिए एक नई आगाज हो रहे हैं कि पंद्रह तारिख कि सरकारी से चक बनने के लिए एक बड़ी आगाज हो रही है आपके लिए पचास द्यूसी में द्रह क्लासे निश्रक होगी सस्टी भासा साइंस मैथ सभी की होगी जिस प्रकार इसका संब्द बुलेट बैरल से उसी प्रकार बुलेट का संब्द बैरल से है ठिक किसी कोई दिकत को समस्य होत कमेंट कर सकता है चली बहुत बहुत धन्यवाद आपका किसी भी समस्या के लिए बिटिगत समस्या के लिए मेरे इस्टाग्राम पे दुरगे सर पर मैसेज कर सकते हैं बाकि अन्य सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद पर तेक रभी वार रभी वार इस पेसल आपके परिच्छा के लिए 11 बजे से जी हाँ 11 बजे से सुबह की 11 बजे से सामके 4 बजे तक एक बड़ी मेराथन क्लास चलेगी जिसमें कल की सिरीज जो होगी कल की जो टॉपिक रभी बार की जो टॉपिक होगी वो होगी भारत का संपूर भारत का वगोर तो क्या आप तयार हैं बताई सभी लोग सभी लोग बताईए चली बहुत बहुत धन्यवाद आपके सभी लोग ध्यान दीजेगा आप सभी का क्लास चली गराम पर फेजु पेज़ पर मिलती रहेगी बीडियो को अपने सभी साती मित्र को शेयर जरू करिएगा बेस्ट आफ लग जय हिंद जय भार बेस्ट आफ लग गोड़े रेस अपने खेत में नहीं और आप सभी रेस के गोड़े हैं और आपकी रेस अपने आप से है आपकी रेस सलेक्शन से और इस बार, अब की पार, एक सीठ हमार, जब तक तोड़ेंगे नहीं, तब तक छोड़ेंगे नहीं, अब आपको इतिहास बनने और बनाने का सौभाग्य है, इसलिए इस भरती को अपने सामने से नहीं जाने दीजेगा, 11 बजे मुबाईल में लारब लगा लिजेगा, विक कि अब की पार, एक सीठ हमार, संपूर भारत का भगोर, एक दिन हिस्टरी, एक दिन जेग्राफी, एक दिन मैथ, एक दिन साइन्स, एक दिन लेंग्वेज, एक दिन आपकी क्लास उठाएंगे, और सब कुछ खतम कर दिया जाएगा, जी हाँ, बहुत-बहुत धन्यवाद प्यारे सिचक साथियों, चलते हैं तब